Hello everyone, how are you all. Vidhik Shiksha के आज के सेगमेंट में आपके साथ हूं मैं आपका मित्र Man Mohan Joshi और हम सॉल्व कर रहे हैं आईपीसी के क्वेश्चंस को। तो सीधे जंप करते हैं क्वेश्चन एंड आंसर की ओर। चैप्टर टू के क्वेश्चन हम लेंगे क्योंकि चैप्टर वन के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो पहले कभी किसी एग्ज़ाम में आए हैं ऑल इंडिया लेवल पे, तो वो मैं आपको पहले सॉल्व करवा चुका हूँ। आइए चलते हैं चैप्टर टू के पहले क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन है, भारतीय दंड संहिता में पुल्लिंगवाचक शब्द प्रयोग किए गए हैं। ऑप्शन नंबर ए है नर हेतु, ऑप्शन नंबर बी है नारी हेतु, तीसरा ऑप्शन है हर एक व्यक्ति हेतु चाहे वो नर हो या नारी हो, और चौथा है ऐसे शब्द का प्रयोग संहिता में है ही नहीं। तो आप सेक्शन एट देखेंगे तो आपको वहाँ पर में जेंडर या लिंग शब्द की परिभाषा मिलेगी और ये धारा कहती है कि जहाँ कहीं भी पुल्लिंगवाचक शब्द प्रयोग किया गया है, मतलब जहाँ ही का यूज़ किया है, वहाँ पर में she including माना जाएगा। तो जो स ऑप्शन है ये सही है आपके लिए, नर हो या नारी हो सबके लिए उपयोग में लाया गया है। चलते हैं दूसरे क्वेश्चन की ओर। देखें क्वेश्चन नंबर दूसरा, भारतीय दंड संहिता में पुरुष व स्त्री शब्द का शब्द किस बात का द्योतक है? तो ऑप्शन नंबर पहला है किसी भी आयु के मानव नर या मानव स्त्री का। ऑप्शन नंबर दूसरा है केवल 18 वर्ष से अधिक आयु के नर व नारी का। तीसरा ऑप्शन है केवल मानसिक रूप से सक्षम नर व नारी का, और चौथा ऑप्शन है केवल संविदा करने में सक्षम नर या नारी का। तो आपका आंसर है पहला, किसी भी आयु के मानव नर या मानव स्त्री का। इसके लिए आपको देखना पड़ेगा सेक्शन टेन, जहां पर मैं मेन और वुमन, नर या नारी, इस शब्द को परिभाषित किया गया है। और इस ये धारा कहती है the word man denotes a male human being of any age, किसी भी आयु के नर का द्योतक है, and the word woman denotes a female human being of any age, किसी भी आयु की नारी का द्योतक है। अगला क्वेश्चन देखें, भारतीय दंड संहिता की धारा दस में पुरुष शब्द का द्योतक है कोई नर मानव, कितनी आयु होनी चाहिए? ऑप्शन नंबर एक कहता है सोलह वर्ष की आयु, ऑप्शन नंबर बी कहता है अठारह वर्ष की आयु, या ऑप्शन नंबर सी है ट्वेंटी वन इक्कीस वर्ष की आयु, और द ऑप्शन है किसी भी आयु का। तो अभी मैंने आपको बताया सेक्शन टेन में लिखा हुआ है किसी भी आयु का, ऑफ एनी एज वर्ड है, तो आंसर आपका यहाँ पर में है द, किसी भी आयु का। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय दंड संहिता में स्त्री शब्द द्योतक है।
तो आंसर आपके पास में अभी मैंने बताया, जो मेल शब्द की परिभाषा है वही फीमेल या वुमन शब्द के लिए परिभाषा दी गई है। पहला ऑप्शन है चौदह वर्ष से ऊपर की आयु वाली किसी महिला का, दूसरा ऑप्शन है अट्ठारह वर्ष से ऊपर की आयु वाली किसी महिला का, तीसरा ऑप्शन है इक्कीस वर्ष से ऊपर की आयु वाली किसी महिला का, और चौथा ऑप्शन है जन्मजात बालिका सहित किसी भी आयु की महिला का। तो इसका आंसर है आपके लिए द, और आपको अगेन सेक्शन टेन धारा दस रेफर करना होगा, जो मैंने भी आपको डिटेल में समझाया है। अगला प्रश्न देखिए, भारतीय दंड संहिता में शब्द स्त्री द्योतक है। ऑप्शन नंबर एक है वयस्क स्त्री का, ऑप्शन नंबर दूसरा है अविवाहित स्त्री का, ऑप्शन नंबर तीसरा है किसी भी आयु की स्त्री का, और चौथा है विवाहित स्त्री का। ये क्वेश्चन पूछा गया है पहले बहुत सारे जुडिशियल एग्जामिनेशन में, लगभग आठ से दस बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, इसीलिए मैं वापस से लेकर आया हूँ इस क्वेश्चन को। तो आपको याद कर लेना चाहिए किसी भी आयु की स्त्री का, so woman of any age. तो आपका आंसर स है, धारा दस से यह प्रश्न निकल कर आया है, आप इसे याद कर लें। अगला प्रश्न देखें, भारतीय दंड संहिता में व्यक्ति शब्द के अंतर्गत क्या आता है? तो पर्सन वर्ड को डिफाइन किया गया है व्यक्ति को, ये परिभाषा दी गई है धारा ग्यारह में। ऑप्शंस देखिए, अ है कोई भी कंपनी, ब है कोई भी संगम, स है कोई भी व्यक्ति निकाय, और चाहे वह निगमित हो या नहीं, और द है उपरोक्त सभी। तो धारा ग्यारह लिखती है द वर्ड पर्सन इंक्लूड्स, जो व्यक्ति शब्द इसमें आते हैं, एनी कंपनी, कोई कंपनी आती है, और एसोसिएशन, लोगों का संगम आता है, और बॉडी ऑफ पर्सन्स, व्यक्ति निकाय आता है, वेदर कॉर्पोरेटेड और नॉट, चाहे वो निगमित है या नहीं। तो ये तीनों ही आते हैं इसमें, ए बी सी, इसीलिए आपका आंसर द है, उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न देखिए, लोक शब्द के अंतर्गत क्या आता है? तो लोक यानी इंग्लिश में इसके लिए वर्ड है आपके पास पब्लिक। तो लोक शब्द के अंतर्गत क्या आता है? ऑप्शन नंबर पहला है लोक का कोई भी वर्ग, दूसरा है लोक का कोई भी समुदाय, तीसरा है उपरोक्त दोनों, और चौथा है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आप सेक्शन ट्वेल्व निकाल कर पढ़ेंगे धारा बारह, तो वहां आपको पब्लिक या लोक शब्द की परिभाषा मिलेगी। और ये धारा कहती है कि the word public includes any class of public और एनी कम्युनिटी। दो शब्दावली यहाँ आती है, क्लास ऑफ पब्लिक और कम्युनिटी, लोक का वर्ग और समुदाय। तो आपका उत्तर स सही है। अगले प्रश्न पर चलते हैं, निम्नांकित में से कौन न्यायाधीश के अंतर्गत आता है? तो न्यायाधीश या जज शब्द परिभाषित किया गया है सेक्शन नाइनटीन में। क्वेश्चन नंबर पहला है प्रशासनिक न्यायाधिकरण का सदस्य। प्रशासनिक न्यायाधिकरण होता है एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल। दूसरा है ग्राम पंचायत का सदस्य।
तीसरा है आपके पास में उपयुक्त दोनों, और चौथा है कोई नहीं। तो जब आप जज शब्द की परिभाषा देखेंगे 19 में, तो वहाँ लिखा है द वर्ड जज denotes not only every person who is officially designated as a जज। इसमें वो तो व्यक्ति आता ही है जो ऑफिशियली जज के पद पर, न्यायाधीश के पद पर काम कर रहा है, बट ऑल्सो एवरी पर्सन, लेकिन इसमें वो लोग भी आते हैं। लिखता है who is empowered by law to give any legal proceeding civil और क्रिमिनल अ डेफिनेटिव जजमेंट। तो कोई न्यायिक कार्यवाही जो सिविल है या दांडिक वो करने में सक्षम हो ऐसा व्यक्ति भी आता है। डेफिनेटिव जजमेंट, एक अंतिम निर्णय देने में सक्षम हो ऐसा व्यक्ति आता है। और a judgement which not appealed against would be definitive, या ऐसा कोई निर्णय देने के लिए सक्षम हो आता है जिसकी यदि अपील नहीं की गई तो वो निर्णय अंतिम होगा। और a judgement which if conferred by some other authority would be definitive, या कोई और अथॉरिटी ने उसको कंफर्म कर दिया तो वो निर्णय जो है माना जाएगा कि अंतिम है। लिखा है, लिखता है आगे कि who is one of a body of persons which body of persons is empowered by law to give such judgement, या वो किसी ऐसे निर्णायक मंडल का सदस्य हो जो कोई निर्णय देने में सक्षम हो तो वो भी आता है। तो न्यायाधीश में इसका मतलब ये है ए वाला तो ठीक है, प्रशासनिक न्यायाधिकरण का सदस्य आएगा, क्या ग्राम पंचायत का सदस्य भी होगा? तो इसके लिए आपको देखना होगा इसके इलस्ट्रेशंस। तो आप सेक्शन 19 के इलस्ट्रेशन नंबर सी में जाएंगे, धारा 19 के दृष्टांत नंबर ग में, तो वहां आपको लिखा हुआ मिला है कि a member of panchayat which has power to decide any case under regulation 1816 of Madras code is known as जज। तो धारा 19 के इलस्ट्रेशन सी के अनुसार जाएंगे तो ये वाला ग्राम पंचायत का सदस्य क्या माना जाएगा? जज माना जाएगा। इसीलिए आपका उत्तर क्या है? स आपका उत्तर है। आप जानें। अगले प्रश्न में चलते हैं, आइए। अगला प्रश्न है, न्यायालय शब्द के अंतर्गत क्या नहीं आता है? क्या नहीं आता है मतलब तीन इसमें से आएंगे, चौथा नहीं आएगा, आपको वो फाइंड आउट करना है। तो Court of Justice जो शब्द है, न्यायालय जिसके लिए हिंदी में शब्द आपके पास में है, इसकी परिभाषा धारा 20 में दी गई है। तो ऑप्शन नंबर एक है प्रशासनिक न्यायाधिकरण, दूसरा है सैनिक न्यायालय, तीसरा है ग्राम पंचायत और चौथा है व्यवहार न्यायालय। तो प्रशासनिक अधिकरण जो है इसे हम कहते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल, सैनिक न्यायालय कोर्ट मार्शल कहलाता है, ग्राम पंचायत जो है आपको पता ही है ग्राम पंचायत, और व्यवहार न्यायालय है सिविल न्यायालय। तो सिविल कोर्ट, आपका आंसर इसमें है सैनिक न्यायालय। तो जो कोर्ट मार्शल है वो इस डेफिनेशन के अंतर्गत Court of Justice की परिभाषा में नहीं आता है। सेक्शन 20 आपको रेफर करना होगा। अगला क्वेश्चन देखें, भारतीय दंड संहिता में न्यायालय शब्द किस बात का द्योतक है? तो ये मैं अभी थोड़ी देर पहले ही आपको बताया है, Court of Justice सेक्शन 20 में है। ऑप्शन नंबर पहला है उस कक्ष का जिसमें न्यायाधीश अपनी बैठक करता है। जी नहीं, न्यायालय का मतलब कोई बिल्डिंग से नहीं है, है ना। ऑप्शन नंबर बी है एक ऐसा किसी सिविल जज का न्यायालय।
तो सिविल जज का न्यायालय तो न्यायालय होता है, ठीक है। लिखा है ऐसे न्यायाधीश के जिसे केवल न्यायिकतः कार्य करने हेतु विधि द्वारा अधिकृत किया गया है। तो अगर आप सेक्शन 20 देखें तो सेक्शन 20 में लिखा हुआ है the words court of justice denotes a जज who is empowered by law to act judicially alone. तो धारा ही कहती है कि ऐसा कोई व्यक्ति जिसे न्यायिक कार्य करने के लिए विधि द्वारा अधिकृत किया गया है वो न्यायालय है। तो इस परिभाषा के हिसाब से जाएंगे तो आंसर सी सही है, स वाला उत्तर सही है। एक क्वेश्चन और देखें, भारतीय दंड संहिता की किस धारा में लोक सेवक शब्द को परिभाषित किया गया है? तो आपको बता दूं मैं, दो तरह के सेवकों की परिभाषा आईपीसी में दी गई है। सेक्शन 14 में दिया गया है सर्वेंट ऑफ गवर्नमेंट, सरकार का सेवक, और सेक्शन 21 में जाएंगे तो पब्लिक सर्वेंट की परिभाषा है लोक सेवक। तो ये लोक सेवक के बारे में पूछा जा रहा है, पब्लिक सर्वेंट के बारे में सेक्शन 21 में इसकी परिभाषा दी गई है जो आपको जाननी चाहिए। तो आज के quiz time with MJ sir में इतना ही, और उम्मीद है कि आपने सारी बातों को ध्यान से समझा होगा। इतने सारे क्वेश्चन आप याद कर लीजिए। ये वो क्वेश्चन है जो कभी ना कभी किसी जुडिशियल एग्जाम में पूछे गए हैं, और यकीन मानिए अगर आप इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हैं तो किसी भी एग्जाम में जिसमें प्री में क्वेश्चंस आने हैं ऑब्जेक्टिव, इससे बाहर नहीं आएंगे। तो लाइक शेयर कमेंट करिए और मुझे बताइए कि कौन से और सब्जेक्ट के क्वेश्चन आंसर्स आप सॉल्व करना चाहते हैं मेरे साथ। और एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन और आपके लिए है कि ये जो लोक सेवक शब्द की परिभाषा दी गई है सेक्शन 21 में, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि इसके कितने क्लासेस या कितने वर्ग हैं, कितने पॉइंट्स में लोक सेवक को डिफाइन किया है। तो जुड़े रहिए अपने फेवरेट चैनल Vidhik Shiksha से। आइए हमारे फेसबुक पेज पर www.facebook.com/vidhikshiksha, और जो लोग इंग्लिश मीडियम से हैं वो Vidhik Shiksha English subscribe कर लें आज ही। Take care, bye bye, have a nice time.